Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो इस वीडियो में बात करेंगे कि कैसे आप dream11 पर एक रैंक ला सकते हो। ऐसा रियल और जेन्युइन तरीका मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा जिसके बारे में किसी भी यूट्यूबर ने आपको आज तक नहीं बताया होगा। तो गाइस, ऐसी मैं चीज़ें आपको बताऊंगा जिसको ध्यान में रखते हुए अगर आप अपनी टीम क्रिएट करते हो तो कभी ना कभी आप dream11 पर एक रैंक ज़रूर ला पाओगे। जो फॉर्मूला, जो तरीका मैं आज आपको बताने वाला हूं, अगर आप उस तरीके से खेलते हो तो dream11 पर आप कभी ना कभी एक रैंक ज़रूर ला पाओगे। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट कि जो पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि हम वो शेयर करते हैं जो आपके लिए यूज़फुल हो। तो चलिए दोस्तों, आपका ज़्यादा टाइम ख़राब ना करते हुए सीधे टॉपिक पर आते हैं और आपको बताता हूं कि किस तरीके से आप dream11 पर एक रैंक ला सकते हो। वो कौन सा ऐसा तरीका है, वो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसको आप ध्यान में रखते हुए अगर अपनी टीम क्रिएट करते हो तो 101% आप dream11 पर एक रैंक ला सकते हो। तो जैसा कि दोस्तों, बहुत से लोग करते क्या है कि जब भी कोई मैच स्टार्ट होने वाला होता है तो उससे रिलेटेड यूट्यूब पर वीडियो जाके सर्च करते हैं और उस मैच के बारे में बहुत सारी जानकारियां इकट्ठा कर लेते हैं। उसके बाद जब वो अपनी टीम क्रिएट करते हैं तो एंड में रिजल्ट वही आता है, जो अमाउंट आपने लगाया होता है वही अमाउंट आपको वापस मिल जाता है। तो गाइस, वो इसलिए कि जानकारी आप इकट्ठा कर लेते हो वो सही है, बट टीम किस तरीके से क्रिएट करनी है या किस पैटर्न के साथ क्रिएट करनी है वो आपको नहीं मालूम। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि आपको टीम किस तरीके से क्रिएट करनी है, किस पैटर्न के साथ क्रिएट करनी है, जिससे आप dream11 पर एक रैंक लाने के और क्लोज हो जाओगे। तो सबसे पहले मैं आपको अपनी विनिंग दिखाता हूँ। यहाँ आप मेरी विनिंग देख सकते हो। मैं इसी फॉर्मूले के साथ खेलता हूँ, हालांकि मेरी एक रैंक नहीं आई, बट इसी पैटर्न के साथ अगर मैं खेलूँगा तो कभी ना कभी एक रैंक ज़रूर आएगी। और अगर आप भी इसी पैटर्न के साथ खेलोगे तो आपकी भी एक रैंक ज़रूर आ सकती है। तो जैसा कि आप मेरी विनिंग देख सकते हो, मैं इसी पैटर्न के साथ खेलता हूँ और यहाँ मेरे आप पॉइंट देख सकते हो 749, और जिसकी एक रैंक आई है उसके 794, मतलब 55 पॉइंट मैं दूर था एक रैंक के। और जिस पैटर्न के साथ मैं खेलता हूँ, मैं हमेशा से इसी पैटर्न के साथ खेलता आ रहा हूँ। मैं काफ़ी टाइम से dream11 खेल रहा हूँ और मैंने बहुत सी चीज़ें इसमें नोटिस करी हैं। मैं रिसेंट मैच जाके देखता था, जैसे अभी आईपीएल चल रहे हैं तो आईपीएल के रिसेंट मैच जो मैंने लगाए हैं उनको जाके देखता था कि उनमें जिसकी एक रैंक आई है तो उस पर किस तरीके का कोई पैटर्न बन रहा है। मैं इसी आधार पर अपनी न्यू टीम क्रिएट करता हूं और जिसकी वजह से आज यहां पर मेरे आप अमाउंट देख सकते हो जो मैंने विनिंग करी है।
तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि dream11 पर हमें टीम किस तरीके से क्रिएट करनी होती है, किस पैटर्न के साथ क्रिएट करनी होती है। हम जानकारी किसी भी मैच की इकट्ठा कर लेते हैं वो सही है, बट जो टीम हमें क्रिएट करनी होती है उसका क्या तरीका है वो मैं आपको अब वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर और वहाँ समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से हमें टीम क्रिएट करनी होती है। तो दोस्तों, यहाँ मैं आपको बहुत डिटेल में बताऊंगा और स्टेप बाय स्टेप आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि जब भी आप कोई टीम बनाने जाओ तो उससे पहले आपको किन बातों का और किन चीज़ों का ध्यान रखना होगा जिससे आप एक dream11 एक रैंक टीम बना सकते हो। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो कि जो मैचेस मैंने यहाँ लगाए हैं हमारे रिसेंट मैचेस, तो जैसे कि आईपीएल के मैचेस हैं, तो आप जिस सीरीज़ की भी मैच लगाने जाओ तो उससे रिलेटेड आप रिसेंट मैच ज़रूर देखा करिए और उसमें ये देखा करिए कि दोनों टीमों का किस तरीके से पैटर्न बन रहा है। तो जैसे मैं यहाँ आपको समझाने की कोशिश करूँगा, यहाँ वाइट और ब्लैक दो टीमें हैं, तो यहाँ मैं आपको बताऊँगा कि किस तरीके से यहाँ पर किस टीम का पैटर्न बन रहा है। ये भी हो सकता है कि दोनों टीमों का कोई ना कोई पैटर्न बन रहा हो या सिर्फ एक ही टीम का पैटर्न बनेगा। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर जो पैटर्न बन रहा है वो ब्लैक वाली टीम का एक पैटर्न बन रहा है। अगर व्हाइट वाली टीम का पैटर्न इसी तरीके से बनाने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर ब्लैक वाली टीम से हमारी व्हाइट वाली टीम क्रॉस हो जाएगी। इस तरीके से आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो। तो इस तरीके से आपकी क्रॉस हो रही हो तो इस तरीके से आप टीम मत बनाइएगा। तो सिर्फ दो में से आप एक ही टीम का पैटर्न बना सकते हो, एक ही पैटर्न पर ध्यान दीजिएगा, चाहे वो सफ़ेद वाली टीम का पैटर्न हो या ब्लैक वाली टीम का पैटर्न हो। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि ब्लैक वाली टीम का एक सिंपल सा सीधा सा पैटर्न बन रहा है जिसके बीच में कोई भी वाइट वाली टीम नहीं आ रही है। तो ऐसा मैं अभी आपको और मैचेस भी दिखाता हूँ कि अगर आप सोच रहे हो कि ऐसा एक ही मैच में होगा तो गाइज़ आप बिल्कुल गलत सोच रहे हो। ऐसा हर मैच में आपको देखने को मिलेगा, जिसकी भी एक रैंक आती है उसकी टीम का कोई ना कोई पैटर्न ज़रूर बना होता है और मैं इसी पैटर्न को ध्यान में रख के ही अपनी टीम बनाता हूँ, जिससे कि मैंने जो विनिंग करी वो मैंने आपको दिखाई। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो कि ब्लैक वाली टीम का भी एक सीधा सा सिंपल पैटर्न बन रहा है जिसके बीच में वाइट वाली टीम का कोई भी खिलाड़ी नहीं आ रहा है। और अगर हम यहाँ पर वाइट वाली टीम का पैटर्न बनाना चाहें तो इस तरीके से वो क्रॉस करेगा। तो जब भी आप टीम क्रिएट करने जाओ तो याद रखिए कि दोनों में से किसी ना किसी एक टीम का पैटर्न ज़रूर बन रहा हो और उसी पैटर्न के हिसाब से आप अपनी टीम क्रिएट करिएगा। टीम भी किस तरीके से क्रिएट करनी है वो भी मैं आपको अभी वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो कि यहाँ पर वाइट वाली टीम का एक पैटर्न बन रहा है, तो आप खिलाड़ी जो भी प्लेयर्स आपको सेलेक्ट करने हैं वो प्लेयर्स आप अपने हिसाब से जो भी आपको लगता है कि इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे वो प्लेयर्स आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो। बट जब भी कोई आप टीम बनाने जाओ तो पैटर्न का ज़रूर ध्यान रखिएगा। जैसा कि आप देख सकते हो कि ये मेरी टीम है, हालांकि यहाँ पर मैंने विनिंग नहीं करी, बट मैं पैटर्न का हर मैच में ध्यान रखता हूँ कि दोनों में से किसी एक टीम का पैटर्न बन रहा है या नहीं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, चलिए मैं अब आपको बताता हूँ कि किस तरीके से हमें अपनी टीम को क्रिएट करना है। तो सबसे पहले बात आती है कि हमें किन प्लेयर्स को सेलेक्ट करना है। तो गाइस ये आप पे डिपेंड होता है और आपने जो जानकारी मैच से रिलेटेड इकट्ठा करी होती है ये उसके बेस पर आप यहाँ पर जो भी प्लेयर लेना चाहते हो वो प्लेयर्स आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। तो जैसा कि मैं अभी आपको दिखाने के लिए कुछ प्लेयर्स को सेलेक्ट कर लेता हूँ और देखते हैं कि क्या इन प्लेयर्स को सेलेक्ट करके कोई पैटर्न बन रहा है या नहीं। तो जब भी आपको प्लेयर सेलेक्ट करने की बात आती है तो प्लेयर आप अपने हिसाब से कोई भी सेलेक्ट करिए जो आपको लगता है कि इस मैच में अच्छा खेलेंगे वो प्लेयर्स आप सेलेक्ट कर सकते हो। बट अगर उन प्लेयर्स को सेलेक्ट करते हुए कोई पैटर्न नहीं बन रहा है तो उन प्लेयर्स को आप एक या दो जो भी कम करने हो तो कुछ कम ज़्यादा करके आप पैटर्न को सेट कर सकते हैं। तो जैसा कि अभी आप यहाँ पर देख सकते हो, जो भी प्लेयर्स हमने यहाँ पर सेलेक्ट करे हैं उनको सेलेक्ट करते हुए एक पैटर्न बन गया और यहाँ पर ब्लैक वाली टीम का भी इसी तरीके से पैटर्न बन गया है। अब चाहें आप दोनों में से किसी भी एक टीम का पैटर्न यहाँ बना सकते हो या दोनों ही टीम का कोई ना कोई पैटर्न बन रहा हो। अगर दोनों ही टीम का कोई पैटर्न बन रहा है तो क्रॉस नहीं करना चाहिए। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि दोनों टीमें वो क्रॉस कर रही थी तो वो क्रॉस नहीं होना चाहिए। आप एक ही पैटर्न को ध्यान में रखकर अपनी टीम बनाओगे तो आपके लिए इजी हो जाएगा टीम को क्रिएट करना। तो जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो कि अभी वाइट वाली टीम का एक पैटर्न बना हुआ है, तो इसी तरीके से आप अपनी टीम भी क्रिएट कर सकते हो। और इस तरीके से अगर आप अपनी टीम क्रिएट करते हैं, इस पैटर्न को ध्यान में रखकर अगर आप अपनी टीम क्रिएट करोगे तो कभी ना कभी dream11 पर आपकी एक रैंक ज़रूर आएगी। और मैंने इसी पैटर्न के साथ 4000 का बड़ा अमाउंट विन करा। कैप्टन वाइस कैप्टन में अगर मैं सही से वहाँ कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाता तो हो सकता था कि मैं 4000 से ज़्यादा अमाउंट भी विन कर सकता था। बट मैं इन्हीं पैटर्न के हिसाब से अपनी टीम बनाता हूँ जिस, जिससे मैंने इतना बड़ा अमाउंट विन करा।
तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि आप प्लेयर्स कोई भी सेलेक्ट कर सकते हो अपने हिसाब से, बट आपको सिर्फ पैटर्न का ध्यान रखना है कि उन जो टीम आपने सेलेक्ट करी है उसका कोई पैटर्न बन रहा है या नहीं। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन आप अपने हिसाब से जो भी लगता है आपको कि कैप्टन इस मैच में जो भी अच्छा खेलेगा तो आप अपने हिसाब से कैप्टन और वाइस कैप्टन सेलेक्ट कर सकते हो। मैंने सिर्फ आपको यहाँ पैटर्न का बताया कि आप अपनी टीम में पैटर्न ज़रूर बनाया करिए और इसी पैटर्न के हिसाब आप हिसाब से आप कभी ना कभी dream11 पर एक रैंक ज़रूर ला सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ गाइस आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में कुछ नया और सही जानने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much for watching.